हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर अवधेश कुमार दुबे, आपका बजट से पहले संभावना सत्र में स्वागत है। आज सुबह हमने आपसे चर्चा की थी भारतवर्ष में बजट की प्रक्रिया क्या है, भारत के बजट के पहचान के बारे में, और बहुत ही हर्ष का विषय है कि आज इस सुल्तानपुर के जनपद से कुछ आर्थिक अध्ययनों को देखते हुए आपके सामने जो बजट की संभावनाएं हैं उसके बारे में मैं कमला नेहरू भौतिक एवं सामाजिक विज्ञान संस्थान से एक पहल आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूं। अब मैं ये तो नहीं कहूंगा कि मुझे बजट के बारे में बहुत कुछ जानकारी है, किंतु एक अर्थशास्त्र की जानकारी रखने के नाते और देश की आर्थिक स्थिति को देखते हुए, जैसा कि इकोनॉमिक सर्वे में अभी पेश किया गया, राष्ट्रपति जी के संबोधन में जिस बातों को रखा गया, भारत की स्थिति जो विगत तीन से चार वर्षों में रही है उनको देखते हुए, चुनाव की जो पृष्ठभूमि बन रही है, पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं उसको देखते हुए, जिस मुद्दों पर वर्तमान सरकार को घेरा जा रहा है उस मुद्दों को लेकर के, या मैं एक शब्द के साथ आपके साथ प्रारंभ करूं कि जो भी सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक स्थिति है इस समय देश की, उस तमाम स्थिति को देखते हुए अर्थशास्त्र का छात्र होने के नाते एक एस्टिमेशन दिमाग में है, एक एस्टिमेशन है जिसे आपके सामने इस छोटे से वीडियो के द्वारा रखने की कोशिश कर रहा हूं। यह आपके सामने उद्बोधित करता हूं कि इस वीडियो का उद्देश्य कतई यह नहीं कि किसी भी प्रकार की कंट्रोवर्सी पैदा किया जाए, ये केवल एक संभावना है जिस संभावना को देखकर, जैसे आपकी अपनी संभावना होती है देश के बारे में कि हमें ये चाहिए, हमें इस बजट में ये चीजें मिलनी चाहिए, वैसे हम, हम अर्थशास्त्र के स्टूडेंटों का दायित्व थोड़ा और बढ़ जाता है कि हम अपने आसपास के लोगों को इस संभावनाओं के प्रति उनके लगाव को बढ़ा सके या उन संभावनाओं के प्रति उनकी क्यूरियोसिटी को कुछ पल के लिए शांत कर सके। इसी उद्देश्य के साथ ये वीडियो आपके सामने उपलब्ध करा रहा हूं, जहां पर केवल संभावनाओं का एक बिंदु आपके सामने रखा जा रहा है। मूल विषय यह है कि आज जो इकोनॉमिक सर्वे पेश किया गया उससे आने वाले समय में कल जो हमें बजट पेश किया जाएगा उस बजट में हमारे वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी के द्वारा किन किन संभावनाओं पर बजट आने की बात की जा सकती है। पहले तो जो तमाम अध्ययनों के बाद मैंने एक ऑब्जर्व किया है कि क्या बड़ी बड़ी बातें आने वाले बजट में, जो कल को बजट पेश होगा उसमें क्या बड़ी बड़ी बातें हो सकती हैं। मैं सारे बिंदुओं को बताऊंगा और सारे बिंदुओं के पीछे मेरा अपना क्यों मानना है कि ये चीजें ऐसी होने वाली हैं उसके बारे में भी आपके सामने स्पष्टीकरण रखने की बात, बात करूंगा। तो आइए देखते हैं आम बजट 2022-23 की संभावनाएं। आम बजट 2022-23 में क्या कुछ नया होने जा रहा है, क्या कुछ नया होने की संभावनाएं है। ये आपके साथ कमिटमेंट करता हूं कि इस वीडियो के बाद जब बजट आएगा तो मैं अपने इस वीडियो को, अपने इस, अपने इस अपनी संभावनाओं को जरूर आपके साथ कंपैरिजन करूंगा कि हमने क्या कहा था और हमारे सोच में, हमारी परिकल्पनाओं में, हमारे संभावनाओं में क्या कुछ हमने सही पाया और क्या कुछ बजट के साथ देखने को मिला। तो जरूर क्रिटिक्स, क्रिटिक्स के रूप में भी आप मेरे इस संभावनाओं को तुलना करिएगा कल आने वाले बजट के बाद। आइए छात्रों, आपके समक्ष रखता हूं बजट में कल क्या होने जा रहा है उसके बारे में। उम्मीद है कि वित्त मंत्री कल के बजट में टैक्स की दरों में कोई परिवर्तन नहीं करेंगी, उसे अपरिवर्तित ही छोड़ देंगी, ऐसा मेरा मानना है। ऐसा इसलिए क्योंकि देश की स्थिति में इस विगत दो वर्षों के दौरान, तीन वर्षों के दौरान मैं कह दूं, किसी बहुत बड़ी सुधार आर्थिक लाभ की स्थिति नहीं रही है। और ऐसी स्थिति में सरकार को जब इकोनॉमी को बूस्ट करना है, इकोनॉमी को बढ़ाना है, तो ऐसी स्थिति में सरकार को नए निवेश की आवश्यकता है, नए नए फंड की आवश्यकता है, अतिरिक्त आय की आवश्यकता है। और ऐसी स्थिति में सरकार किसी भी प्रकार का आर्थिक छूट देने के लिए नहीं जा रही है, ऐसा मेरा मानना है। हाँ, कुछ छूट की संभावनाएं लगाई जा सकती हैं, जैसे महिलाओं को महिला सशक्तिकरण के नाते कुछ बीस पच्चीस हजार रुपए की छूट उनके टैक्स राशि में हो सकती है, बुजुर्गों को हो सकती है, लेकिन वो भी किसी शर्त के अनुसार ही होगी। ऐसा कोई बहुत बड़ा सुधार नहीं होने जा रहा है कि हम ये कह दें कि नहीं आने वाले समय में बजट की दरों में बहुत अमूलचूक परिवर्तन होने जा रहा है। ऐसी कोई संभावनाएं कम से कम कल के बजट में मुझे नहीं दिखती हैं। दूसरी जो सबसे बड़ी अनाउंसमेंट हो सकती है छात्रों, वो अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के खर्च पर सरकार अपना ध्यान देगी और इनमें कोई बहुत बड़ा सुधार आपको देखने को मिल सकता है। सरकार का लक्ष्य है पांच फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी का, सरकार का लक्ष्य है ग्यारह प्रतिशत की जीडीपी की दर को प्राप्त करने का। सरकार 2025 तक फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी के रूप में देश को स्थापित करना चाहती है और ये बिना इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश हुए, बिना इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट किए ऐसा संभव नहीं है। कृषि क्षेत्र में बहुत कुछ रोजगार नहीं मिल सकता। सेवा क्षेत्र में रोजगार की संभावना है, किंतु सेवा क्षेत्र में रोजगार तभी प्राप्त होगा जब हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर बूस्ट करेगा। सरकार, वर्तमान सरकार की नीतियों को अगर जहां तक मैं देख पा रहा हूं, ऐसी स्थिति में सरकार सरकारी क्षेत्रों में, सार्वजनिक क्षेत्रों में बहुत बड़ा रोजगार नहीं दे सकती है, क्योंकि इससे सरकार के ऊपर दबाव बढ़ेगा और निवेश के ऊपर कमी, निवेश में एक बाधा उत्पन्न होगी। ऐसी स्थिति को देखते हुए जहां तक मेरा अपना मानना है, जहां तक मैं देख पा रहा हूं, ऐसी स्थिति में सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में बहुत कुछ नया सुधार करेगी। संभवतः रणनीतिक सुधार हो, संभवतः कुछ बड़े निवेश की भी बातें हों, कुछ बड़े प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट की भी बातें हो, ऐसा जरूर देखा जा सकता है। संभवतः विदेशी निवेश को भी बढ़ाया जा सकता है, कुछ इस तरीके से संभावनाएं मुझे ऐसी लगती हैं। तीसरा है छात्रों, जीडीपी का जो लक्ष्य सरकार रखेगी वह 9 से 9.5% के बीच में रख सकती है। क्योंकि वर्तमान समय में जो देखा जा रहा है, जो आर्थिक सर्वेक्षण बता भी रहा है कि जीडीपी की दर करीब करीब एट प्लस है, एट परसेंट से अधिक है। सरकार ग्यारह प्रतिशत तो एक बैग नहीं कर सकती, लेकिन कम से कम एक प्रतिशत डेढ़ प्रतिशत का इसमें एडिशन करेगी। तो जहां तक मुझे संभावना है कि कल के बजट में जो जीडीपी की लक्षित दर है वो नाइन परसेंट या नाइन पॉइंट फाइव परसेंट के बीच में सरकार जरूर रखेगी, इसकी घोषणा आपको देखने को मिलेगी। अगला है छात्रों, कोरोना के कारण ऑफिस कल्चर में एक नया शब्द जुड़ा है, एक नया हमारे वर्किंग कल्चर में शब्द जुड़ा है, जिसे हम वर्क फ्रॉम होम के बारे में कह रहे हैं, वर्क फ्रॉम होम की सुविधा के बारे में कह रहे हैं। सरकार को लगता है कि इससे रोजगार के संवर्धन की संभावनाएं बढ़ भी रही हैं और यह आने वाले भारत के IT Bharat का एक, एक बहुत बड़ा चेहरा बनने जा रहा है। और ऐसी स्थिति के लिए सरकार वर्क फ्रॉम होम की सुविधाओं को सस्ता करेगी या वर्क फ्रॉम होम के कल्चर को किसी न किसी तरीके से बढ़ावा देने की बात करेगी। यह, ये एक सुधार के रूप में, यह एक बहुत बड़े प्रयोग के रूप में भी दिखाई पड़ सकता है, या इस पर कुछ नया अनाउंसमेंट जरूर आपको दिखाई पड़ेगा निर्मला सीतारमण जी के द्वारा। अगला मेरा अपना मानना है कि स्वास्थ्य की सुविधाओं में सरकार निवेश बढ़ा सकती है, क्योंकि कोरोना के दौरान सबसे बड़ा चुनौती पर कोई घटक रहा है तो वो हमारा स्वास्थ्य क्षेत्र ही रहा है। या मैं ये कह दूं कि स्वास्थ्य की चुनौतियां वैश्विक स्तर पर आज भी हमारे साथ हैं। हम स्वास्थ्य में उतना कुछ खर्च नहीं कर पा रहे, उतना कुछ निवेश नहीं कर पा रहे हैं, तो इसमें निवेश सरकार बढ़ाएगी। छूट देने की संभावना मेरी तरफ से नहीं है, मुझे नहीं लगता कि छूट बहुत कुछ होगा, लेकिन सरकार खुद की निवेश को बढ़ाएगी। संभवतः यह भी हो सकता है कि इसमें निजी निवेशकों को भी प्रोत्साहित किया जाए, विदेशी निवेशकों को भी प्रोत्साहन करने के लिए सरकार कोई ना कोई अनाउंसमेंट यहाँ करती हुई दिखाई पड़ रही है। इस समय की शिक्षा नीति भी एक बहुत बड़ा प्रयोग है।
हम कह सकते हैं कि सरकार जिस तरीके से नई शिक्षा नीति को प्रोजेक्ट कर रही थी उस तरीके से कुछ देखने को इस साल तो नहीं मिला है, लेकिन सरकार जरूर इस नई शिक्षा नीति के सुधारों पर ध्यान रखेगी। आने वाले समय में यह सरकार की सबसे बड़ी, सबसे बड़े टर्निंग पॉइंट होगा, सबसे बड़ा मूव्स होगा। तो इस मूव्स के लिए सरकार नई शिक्षा नीति के सुधारों पर कुछ न कुछ व्यय, कुछ न कुछ बड़ा काम करने वाली है, कुछ कुछ न कुछ बड़ा घोषणा करने वाली है, ऐसा देखा जा सकता है, ऐसा संभवतः कल देखा जाएगा। एक और मेरी अपनी तरफ से आ, सोच है, मेरी अपनी मान्यता है कि चूंकि पांच ट्रिलियन की इकोनॉमी के लक्ष्य को भारत बहुत जल्द प्राप्त करना चाहता है, आईएमएफ का भी रिपोर्ट है, डब्ल्यूटीओ का भी रिपोर्ट है, फिक्की का भी रिपोर्ट है, ये तमाम संस्थाएं लगातार कह रही हैं कि 2025 तक भारत को फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बन जाना चाहिए और भारत सरकार भी इस लक्ष्य को लेकर के चल रही है। और निकट दो वर्षों में सरकार का, केंद्र सरकार का चुनाव है, तो इस कारण सरकार उस चुनाव से पहले पांच ट्रिलियन की इकोनॉमी के लक्ष्य को प्राप्त करना ये टारगेट लेके चल रही है। और जरूर इसके लिए सरकार कुछ ऐसे उपाय करेगी जिससे निर्यात के उद्योग को बढ़ावा मिल सके। जब तक हम निर्यात नहीं बढ़ाएंगे तब तक हमारी इकोनॉमी बूस्ट नहीं करेगी, तब तक हमारी इकोनॉमी में बहुत कुछ अर्थव्यवस्था के रूप में सुधार देखने को नहीं मिल रहा है। आयात को आप कह सकते हैं कि कुछ सीमा तक छूट मिल सकती है, लेकिन ऐसी आयात को छूट मिलेगी जो देश की इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने का काम करे। जिन वस्तुओं का हम निर्माण कर रहे हैं उन वस्तुओं के आयात पर छूट नहीं दिख रही है, कच्चे माल के आयात पर छूट जरूर दिख रही है। मेरी अपनी संभावना के रूप में कल के बजट में यह भी एक घोषणा हो सकती है। और अगला है टैक्स फ्री एफडी की जो लॉक पीरियड है उसको उसको शायद सरकार घटा सकती है, क्योंकि अभी जो बड़ा निवेश आ रहा है, जो बड़ा इन्वेस्टमेंट हो रहा है, वो एक्चुअली म्यूचुअल फंड्स में और आप कह सकते हैं कि शेयर मार्केट्स में जा रहे हैं। सरकार को इस तरीके से निवेश करने के लिए बहुत पूंजी नहीं मिल पा रही है, या सरकारी बैंकों की हालत बड़ी खस्ता चल रही है। इसको देखते हुए जहां तक मेरा अपना मानना है कि जो लॉकिंग पीरियड है उसको घटा करके सरकार पांच साल के बजाय उसको तीन साल भी कर सकती है। इस तरीके से कुछ सुधार देखने को जरूर इन क्षेत्र में मिलेगा। अगला कुछ और जो मेरा ऑब्जर्वेशन है वो आपके सामने इस रूप में है कि सरकार ऑनलाइन शिक्षा पर सरकारी छूट भी दे सकती है, क्योंकि ऑनलाइन शिक्षा बदलते भारत की शिक्षा के रूप में देखा जा रहा है। नई शिक्षा नीति में भी हमने कुछ ऐसे ही देखा है, तो यह भी ऑनलाइन शिक्षा के रूप में भी सरकार कुछ न कुछ सुझाव, कुछ न कुछ सुधार जरूर करने वाली है। कृषि आंदोलन एक बहुत बड़ी समस्या है छात्रों। भारत की अर्थव्यवस्था के लिए जो सरकार ने तीन कानून बनाए थे, उस तीन कानून के बाद फिर उसे वापस लिया गया और वापसी के बाद सरकार किसी जवाबदेही की स्थिति में इस समय नहीं दिख रही है। तो इस कारण एक तरफ जहां किसान चुनौती है, पांच राज्यों के चुनाव में भी ये शब्द बार बार आ रहा है। मैंने कहा कि इस बजट में कहीं ना कहीं किसानों को लेकर के जो आर्थिक फ्रंट है उस पर सरकार के सामने एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। तो कहीं ना कहीं कृषि आंदोलन के कारण जो सरकार की स्थिति बनी हुई है, इसके सुधार के लिए सरकार अपना चेहरा बदलने के लिए सरकार अपने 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 तरफ से प्रयास करती हुई दिखाई पड़ेगी कृषि सुधार की घोषणाओं के साथ। जैसे हो सकता है कृषि उपकरण में छूट दे दी जाए, कृषि निवेश को बढ़ावा देने के उपाय बनाए जाएं, या हो सकता है कि सरकार कृषि निवेश के को लेकर के कुछ नया घोषणा करे, कुछ नए कुछ नए प्रोजेक्ट को लगाने की बात करे, कुछ इस तरीके से सुधार कल बड़ा सुधार मैं देखता हूं कि कल संभवतः कुछ बड़े सुधार कृषि के कार्यों के लिए दिखाई पड़ेंगे। पांच राज्यों में चुनाव है और सरकार के सामने रोजगार एक बहुत बड़ा प्रश्न बना हुआ है। अब सरकार या तो सहायक रोजगार के लिए या कहीं ना कहीं एमएसएमई सेक्टर्स के लिए भी कुछ ऐसे रोजगार प्रोत्साहन से संबंधित योजनाएं ला सकती है। नया रोजगार देता हुआ सरकार का लक्ष्य तो नहीं दिखता, लेकिन सरकार रोजगार प्रोत्साहन संबंधी कुछ न कुछ कार्य को कर सकती है, ऐसा मेरा अपना मानना है। नए कर की घोषणा भी सरकार नहीं करेगी, ऐसा मेरा मानना है, लेकिन चूंकि चुनाव है इस नाते नए कर की घोषणा करती हुई तो नहीं दिखती है, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं कर की छूट की संभावनाएं जरूर बढ़ेंगी, भी नहीं बढ़ रही हैं, कर की छूट भी सरकार बहुत कुछ नहीं देने जा रही है, ऐसा मेरा मानना है। महिलाओं के लिए बड़ी घोषणा हो सकती है, क्योंकि पांच राज्यों के चुनाव में महिलाएं भी एक बहुत बड़ा फैक्टर्स है जिसे युवा पीढ़ी को भी शामिल किया जा सकता है। तो ये कुछ संभावनाओं के रूप में कल के बजट में मैं देख रहा हूँ। अब बहुत ही कॉमन सा प्रश्न बनता है, ये तो जो थोड़ी बहुत अर्थशास्त्र की जानकारी रखते हैं उनके लिए ये सारी संभावनाएं थी। जो आम जनता है हमारी, जो आम व्यक्ति हैं, वो वो जानना चाहते हैं क्या सस्ता हुआ और क्या महंगा हुआ। तो आइए आपके सामने क्या सस्ता हुआ और क्या महंगा हुआ उसकी छोटी सी झलक रखते हैं। सबसे पहले बजट में क्या महंगा होगा, जहां तक मुझे अपना मानना है शराब महंगी होने होने जा रही है, क्योंकि सरकार को आय का सबसे बड़ा जरिया इस समय सरकार वाइन देखती है। अल्कोहलिक कमोडिटी से पर वृद्धि होगी, कहीं ना कहीं राज्य की ही आय का अंश है, लेकिन फिर भी सरकार इन चीजों पर प्रतिबंध, इन चीजों की कीमतों में वृद्धि करने जा रही है। मोबाइल एवं चार्जर, सरकार बाहर से आयातित होने वाले मोबाइल चार्जरों को बढ़ाएगी। यद्यप घरेलू उत्पादकों को कुछ न कुछ सहायता दिया जाएगा, लेकिन फिर भी एक बड़ा उपभोग बाजार है इसका। सरकार इसे सरकार इसे अपने आय के स्रोत के रूप में भी देख रही है। तो ऐसी स्थिति में सरकार मोबाइल या मोबाइल उपकरणों के ऊपर कुछ न कुछ वृद्धि करने जा रही है। आने वाले बजट में हम जरूर देखेंगे ये महंगा होता हुआ दिखाई पड़ेगा। अगला जो मुझे लगता है छात्रों, मेरा अपना मानना है कि विद्युत उपकरण भी महंगे होने जा रहे हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन को लेकर के एक सरकार मैसेज डालना चाहती है। इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन के लिए जो सेफ इलेक्ट्रिसिटी इक्विप्ड है, जो ग्रीन इलेक्ट्रिसिटी इक्विप्ड है, उनकी उन्हें सस्ता करेगी, लेकिन बाकी जो हैवी इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन के उपकरण हैं वो महंगे होने जा रहे हैं। ये मेरा अपना मानना है।
सोना और बहुमूल्य धातुएं महंगी होंगी, ये अपना मेरा मानना है, क्योंकि सोना को महंगा करके सरकार निवेश में वृद्धि करना चाहती है। जो हमारी एनपीए है इसको कम करने के पीछे भी सरकार का एक उद्देश्य यहाँ है। सिगरेट, तंबाकू उत्पाद ये महंगे होने वाले हैं, ऐसा मेरा मानना है। ये आप जरूर आप इसको देख पाएंगे कल की घोषणा में। आयातित वस्तुएं महंगी होने जा रही हैं। आयातित वस्तुएं में जो तैयार वस्तुएं हैं वो जरूर महंगी होने जा रही हैं। जो कच्चे माल आयातित हैं वो सस्ते होंगे, जिससे हमारे यहाँ उद्योग का संवर्धन होने की संभावना है। उन चीजों को सरकार जरूर सस्ता करेगी और जो चीज हमारी, जिस, जो हमारे उपभोग के लिए आयातित की जाती है वो आपको महंगी होती हुई जरूर कल की घोषणा में दिखाई पड़ेगी छात्रों। अगला, अगला इकाई हम देखते हैं, जो वस्तुएं सस्ती होने जा रही हैं उससे संदर्भित हमारे कुछ विचार। क्या बजट में सस्ता होने वाला है? कृषि उर्वरक, किसान को राहत देना है सरकार का उद्देश्य, किसान को अपने पक्ष में लाने वाली है सरकार, किसान के बीच विश्वास पैदा करने वाली है, क्योंकि इस कोरोना के, के दौरान किसान ने ही हमारी अर्थव्यवस्था को संभाले रखा है। तो जरूर कृषि उर्वरक सस्ते होने वाले हैं। कृषि उर्वरक, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स, कृषि सीड्स, इस पर सरकार छूट देने वाली है या इसे सस्ता करने का प्रयास करने वाली है। विद्युत सस्ता होने वाला है। इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र को, इंडस्ट्री क्षेत्र को लाभ देने के लिए, इंडस्ट्री क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए विद्युत, इलेक्ट्रिसिटी सस्ती होने वाली है। कृषि उपकरण भी सस्ते हो सकते हैं। कृषि उपकरण से कृषि विकास को बढ़ावा देना सरकार का उद्देश्य है, कच्चे उत्पाद को बढ़ावा देना सरकार का उद्देश्य है। इस कारण कृषि उपकरण जरूर सस्ते होने वाले हैं। पेट्रोल उत्पाद बहुत सरकार संशय में रही है, सरकार बहुत क्वेश्चन में रही है। हर फ्रंट पर सरकार को पेट्रोल उत्पाद को लेकर के प्रश्न चिन्ह लगता रहा है कि पेट्रोल बहुत महंगा होता चला जा रहा है और मेरा अपना मानना ये टॉप पर है। इससे इसको सस्ता करने का उपाय कल के बजट में जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि यह सरकार का एक बहुत बड़ा मूव होगा। इंश्योरेंस सस्ता होने वाला है। इंश्योरेंस सस्ता करके सरकार एक मैसेज देना चाहेगी, जरूर आप देखिएगा, ये जरूर आपको दिखाई पड़ेगा। देश के इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए आधारभूत उपकरण सस्ते होने वाले हैं, जरूर इनके ऊपर सरकार छूट देगी या इसके रियायत पर सरकार की कल नजर जरूर होगी। औषधियां सस्ती होने वाली है, मेडिसिन जरूर कुछ सस्ता होगा, क्योंकि देश की वर्तमान स्थिति को देखते हुए मेडिसिन से संबंधित बहुत सारे चीजों की आवश्यकता है। वास्तव में भारत में इंश्योरेंस, मेडिसिन फैसिलिटीज का पर बहुत कम व्यय किया जा रहा है। औषधियों को सस्ता करके सरकार हेल्थ सर्विसेज में कुछ सुधार करने की कोशिश करती हुई दिखाई पड़ेगी। और निर्यात पर तो कल बहुत सारी घोषणा होने वाली है, क्योंकि फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी तभी पॉसिबल है जब सरकार निर्यात बढ़ाएगी। जब तक हम निर्यात नहीं बढ़ाएंगे तब तक हम फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी तक पहुंच पाना हमारा, हमारे लिए संभव नहीं है। तो कल के बजट में यह भी आपको दिखाई पड़ेगा कि सरकार निर्यात को बढ़ाती हुई दिखाई पड़ रही है, सरकार निर्यात पर छूट देने के लिए आपको दिखाई पड़ेगी। तो यहाँ तक यह था छात्रों, एक मेरा प्रेडिक्शन था जिसे मैं मानता हूं कि कल के बजट में आपको दिखाई पड़ेगा। जरूर इसे देखिए, जरूर इससे संबंधित अपने विचार देखिए। I hope ये इंटरेस्टिंग लगेगा और हो सकता है इसमें बहुत सारी संभावनाएं आपको, बहुत सारा सत्य तथ्य आपको कल के बजट में दिखाई पड़े। इसी संभावना के छात्र साथ के साथ दोस्तों इस वीडियो को आज सिर्फ प्रयोग के रूप में मैं आपके सामने रखता हूं। धन्यवाद।